दोस्तों स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट वीडियोस में जल्दी जल्दी डिस्कस करते हैं, फालतू की बातें नहीं। तो सबसे पहले देखिए गणित क्या होता है, गणित का अर्थ क्या होता है। तो गणित क्या है, गणित वह शास्त्र है जिसमें गणनाओं की प्रधानता होती है, अर्थात गणित अंक, अक्षर, चिन्ह आदि संक्षिप्त संकेतों का वह विज्ञान है जिसकी सहायता से परिणाम, दिशा तथा स्थान का बोध होता है। गणित, गणित को क्या, मैथ, अगर मैथ की बात करें तो मैथ को हिंदी में गणित कहते हैं और गणित गणना से बना है। तो गणित वह शास्त्र है जिसमें गणना की प्रधानता होती है, अर्थात गणित में क्या-क्या चीज़ें होती हैं आप देखेंगे, इसमें अंक होते हैं, इसमें अक्षर होते हैं, इसमें चिन्ह। अंक का मतलब इसमें एक्स वाई होते हैं, ठीक है, सॉरी अंक मतलब वन टू होते हैं और अक्षर मतलब एक्स वाई होते हैं और चिन्ह मतलब प्लस माइनस होते हैं। तो वही चीज़ों को मिला के एक आसान सा अर्थ बता दिया गया है कि गणित अंक, अक्षर, चिन्ह आदि का संक्षिप्त संकेतों का वह विज्ञान है जिसकी सहायता से क्या होता है, परिणाम, दिशा तथा स्थान का बोध होता है। ठीक है, चीज़ें समझ में आ गई। तो गणित का अर्थ ये हो गया। अब आइए गणित की शाखाएं देखते हैं कि गणित की कितनी शाखाएं होती हैं। तो गणित की बहुत सारी शाखाएं हैं, जैसे कि लिखा गया है कि गणित की कई शाखाएं हैं, अंक गणित, रेखा गणित, त्रिकोणमिति, सांख्यिकी, बीजगणित, कलन इत्यादि। ठीक है, बहुत सारी शाखाएं हैं, इसमें रिपीट करने की जरूरत नहीं है। हर एक गणित का विद्यार्थी बखूबी जानता होगा कि गणित की कितनी शाखाएं हैं, वो आप आसानी से लिख सकते हैं। तो गणित के अब में अभ्यास व्यक्ति या खोज करने वाले वैज्ञानिक को गणितज्ञ कहते हैं। ठीक है, तो गणित में जो भी व्यक्ति अभ्यास या खोज करता है उसको क्या कहा जाता है, उसको गणितज्ञ कहा जाता है। अब आइए देखते हैं कि गणित की परिभाषा क्या होती है। तो गणित की परिभाषा लॉक महोदय के अनुसार, लॉक महोदय ने कहा, लॉक महोदय ने कहा था कि गणित वह मार्ग है, देखिए गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित होती है। ठीक है, चीज़ें क्लियर हो गई। गणित वह मार्ग है जिसके द्वारा बच्चों के मन में, मन या मस्तिष्क में तर्क करने की आदत स्थापित होती है। ये किसने कहा था, लॉक महोदय ने कहा था। ठीक है, गैलीलियो ने क्या कहा था, देखिए गैलीलियो ने क्या खूब परिभाषित किया है गणित को। गणित वह भाषा है जिसमें परमेश्वर ने संपूर्ण जगत का, संपूर्ण जगत या ब्रह्मांड को लिख दिया है। इतनी बड़ी बात कह दी गणित को लेके। रॉस के अनुसार गणित विज्ञान की रानी है। ठीक है भाई, तो रॉस ने कहा था गणित विज्ञान की रानी है, और गिब्स के अनुसार गणित एक भाषा है। तो ये चार छोटे-छोटे और इम्पोर्टेंट डेफिनेशन आपके सामने। अब आइए बात करते हैं प्रकृति की। तो प्रकृति में बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, आप स्वयं लिखिए कि ज्ञान क्या है भाई। गणित का ज्ञान आधार निश्चित होता है, ये निश्चित होता है। ठीक है, देखिए प्रकृति में हटा देता हूँ क्योंकि आपको स्वयं लिखना है। इसमें बताइए गणित की प्रकृति क्या है। गणित एक विज्ञान है, गणित में अक्षर, चिन्ह और संकेत होते हैं। गणित में क्या होता है भाई, गणित में किसी परिमाण की सत्या सत्यापन किया जाता है। ठीक है, गणित का और प्रकृति क्या होता है भाई, गणित से हम किस किसी परिणाम तक पहुंचते हैं। और गणित की और भी प्रकृति आप जो स्वयं लिख सकते हैं। गणित से हमारी ज्ञान इंद्रियों का विकास होता है। ठीक है, गणित से बालक के बालक में तर्क तर्क और चिंतन की क्षमता का विकास होता है। तो ये क्या हो गई, गणित की प्रकृति होती है। गणित ज्ञानेंद्रियों पर काम करता है, गणित तर्क क्षमता उत्पन्न करने में सहायता करता है। उस, उसकी क्या हो गई, उसकी प्रकृति हुई। अब बात करते हैं गणित शिक्षण के सामान्य उद्देश्य। ये बहुत ही आसान है और बहुत ही कॉमन है। देखिए एक सवाल तो गणित से रिलेटेड आएगा, तो सामान्य उद्देश्य देखिए, छात्रों में गणित के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों में तार्किक क्षमता का विकास करना, छात्रों में संश्लेषण विश्लेषण तथा तथा विचार की योग्यता का विकास करना। एक आसान से शब्दों में अच्छी सोच और समझ के लिए सैद्धांतिक आधार देना, बुद्धि का विकास करना, सत्यता की जांच करना, समस्याओं को शुद्ध रूप से सरल करने की प्रवृत्ति उत्पन्न करना, अध्ययन खोज की भावना उत्पन्न करना। तो ये हो गए गणित के सामान्य उद्देश्य। अब बात करते हैं दोस्तों एक अच्छे गणित के शिक्षक के गुण क्या होने चाहिए या आदर्श गणित के अध्यापक के गुण क्या होने चाहिए, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि एक गणित अध्यापक का क्या महत्व है। ठीक है, इस तरह से सवाल ये आएगा, डेफिनेटली आएगा। ठीक है, तो आदर्श गणित के अध्यापक के गुण क्या होने चाहिए या फिर इनकी योग्यता क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले कि शैक्षिक गुण यानी कि शैक्षिक योग्यता होनी चाहिए। मान लीजिए अगर कोई बच्चा कोई मैथ पढ़ा रहा है तो जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है जैसे बीएड का होना, डीएलएड का होना, तो वो होनी चाहिए। तो एक आदर्श अध्यापक के अंदर क्या होना चाहिए भाई, शैक्षिक गुण होना चाहिए। व्यवसायिक गुण का मतलब गणित विषय का ज्ञान होना चाहिए, शिक्षण विधियों का ज्ञान होना चाहिए, शिक्षक सहायक सामग्री का ज्ञान होना चाहिए, मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए और पाठ्य सहगामी क्रियाओं का मतलब पठन पाठ्य के साथ जो अन्य क्रियाएं चलती है उसका भी ज्ञान होना चाहिए। इंग्लिश में भी नीचे दी गई है। अब आइए व्यक्तिगत गुण देख लेते हैं। व्यक्तिगत मतलब वेशभूषा अच्छा हो, स्वस्थ अच्छा हो, ऐसा नहीं कि हमेशा मतलब उसकी तबीयत खराब होती हो, मतलब खांसता रहे, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। चरित्रवान होना चाहिए, धैर्यवान होना चाहिए और थोड़े बहुत हास्यास्पद भी होना चाहिए, अच्छा वक्ता होना चाहिए, बात करने की कला उसके अंदर आना चाहिए और एक अच्छा, अच्छा गुड लीडर होना चाहिए, एक अच्छा नेतृत्व होना चाहिए। अब आइए संबंध स्थापित करने के गुण का क्या मतलब है। ये बहुत आसान है कि छात्रों से अच्छा संबंध उसके रहे, सह जो दूसरे जो टीचर हैं उनके साथ उनका रिलेशन अच्छा रहे, प्रधानाचार्य और अभिभावक के साथ उसका रिलेशन अच्छा रहे। तो ये सारे पॉइंट है अच्छे अध्यापक यानी कि आदर्श अध्यापक के गुण। ठीक है, तो आप इन चीज़ों को थोड़ा सा याद बिल्कुल नहीं हो गया, बस एग्जाम में आएगा डेफिनेटली आप लिख लेंगे। अब आइए एक और इंपॉर्टेंट सवाल देखते हैं दोस्तों। तो एक और छोटे टॉपिक में अक्सर सवाल पूछा जाता है कि उद्देश्य तथा लक्ष्य में क्या अंतर है। ठीक है, what is the difference between objectives and aims. ठीक है, कई बार पूछा जा सकता है, इसको बस एक बार देख लीजिए। देखिए उद्देश्य क्या होता है और लक्ष्य क्या होता है। मान लीजिए कोई इंसान किसी मकसद, जिस मकसद के लिए काम कर रहा हो, जिस टारगेट के लिए काम करता है ना, वो उसका लक्ष्य होता है। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता दूँ, मान लीजिए आप बीएड कर रहे हैं तो आपका टारगेट क्या है, आपका टारगेट है शिक्षक बनना। तो आपका टारगेट क्या है, टीचर बनना आपका टारगेट है। और टीचर बनने के लिए आप क्या कर रहे हैं, आप बीएड कर रहे हैं, तो आपका उद्देश्य क्या होगा, बीएड करना। लेकिन टारगेट क्या है भाई, टारगेट आपका टीचर बनना है। अभी आपका उद्देश्य है बीएड में अच्छे मार्क्स लाना, लेकिन आपका टारगेट क्या होगा, वो टारगेट होगा टीचर बनना। अच्छा, बीएड के बाद आपका क्या उद्देश्य होगा, बीएड के बाद आपका उद्देश्य होगा सीटेट और यूपीटेट में अच्छे मार्क्स लाना। लेकिन वहाँ भी आपका टारगेट क्या रहेगा, वो आपका टारगेट रहेगा शिक्षक बनना। तो जो टारगेट होता है ना वो लंबी अवधि में प्राप्त किया जाता है और उद्देश्य जो है वो, वो छोटी-छोटी कड़ी से मिलकर बनता है जो लक्ष्य की प्राप्ति में सहायक होता है। अब आइए देखते हैं, लक्ष्य वह होता है जिसे हम वांछित परिणाम कहते हैं, ठीक है, जिसमें, जिसे प्रत्येक व्यक्ति अपने अनुसार प्राप्त करना चाहता है। कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई टीचर बनना चाहता है, तो वो लक्ष्य होता है। देखिए यह एक टारगेट होता है जो एक, जो व्यक्ति पाना चाहता है। कोई भी लक्ष्य अल्पकालिक या दीर्घकालिक हो सकता है, अल्पकालिक भी हो सकता है, छोटा भी लक्ष्य हो सकता है, बड़ा भी लक्ष्य हो सकता है। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई लक्ष्य अवश्य होता है और हर किसी का लक्ष्य दूसरे व्यक्ति से भिन्न भी हो सकता है। तो ये हो गई लक्ष्य के बारे में। उदाहरण देखिए, कोई व्यक्ति शिक्षक बनना चाहता है, अर्थात उसका लक्ष्य, लक्ष्य क्या है, शिक्षक बनना है। अब उद्देश्य क्या है भाई, उद्देश्य देखिए, उद्देश्य आपके लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आवश्यक कदम है। समझ में आ रही बात? आप उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कौन कौन से कदम उठा रहे हैं, कौन सी चीज़ें कर रहे हैं, उसको उद्देश्य कहते हैं। ओके, चीज़ें समझ में आ गई। इसमें एग्जाम्पल क्या है, शिक्षक बनने के लिए बीएड का करना उद्देश्य है। एक छोटा सा एग्जाम्पल और समझ लीजिए। मान लीजिए एक आदमी है तो मो-, थोड़ा मोटू सा है, मोटू सा मतलब ये मेरे बाबू जैसा है, <laughs> ठीक है, तो मोटू है। ओके, तो देखिए बिल्कुल इसके जैसा, ठीक है, यही है वो। ओके, तो क्या भाई, किसी मोटे व्यक्ति का क्या उसका लक्ष्य है, वजन कम करना, ठीक है, उसका लक्ष्य है। अब उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए वो क्या क्या उद्देश्य रखेगा, वो हरी साग, साग सब्जी खाएगा, ठीक है, फल का सेवन करेगा, ठीक है, पानी ज़्यादा पिएगा। तो ये छोटे छोटे क्या हो गए, उसके उद्देश्य हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया लक्ष्य और उद्देश्य में अंतर। यहाँ पे थोड़ी सी और डीपली देख लेते हैं। अब देखिए समझ गए होंगे तो आपको पता है लक्ष्य का क्षेत्र विस्तृत होता है, उद्देश्य का क्षेत्र सीमित होता है। लक्ष्य प्राप्त करने में ज़्यादा समय लगता है, उद्देश्य प्राप्त करने में कंपैरेटिवली कम समय लगता है। लक्ष्य एक सामान्य कथन है, उद्देश्य एक विशिष्ट कथन है। लक्ष्य की प्राप्ति के लिए संपूर्ण विद्यालय कार्यक्रम, समाज एवं राष्ट्र उत्तरदायी होता है, ठीक है। विद्यालय, कार्यक्रम, समाज, राष्ट्र, हर एक चीज़ उत्तरदायी होता है, जबकि उद्देश्य की प्राप्ति के लिए शिक्षक एवं पाठ्य वस्तु ज़्यादा उत्तरदायी होती है। प्राप्ति निश्चित ही हो, निश्चित ही होगा, यही संभव नहीं। आपको ज़रूरी नहीं कि आप, आप बीएड कर रहे हैं तो टीचर बन ही जाएंगे। तो लक्ष्य की प्राप्ति निश्चित नहीं होती, लक्ष्य प्राप्त होगा यह संभव नहीं है, निश्चित संभव नहीं है, लेकिन हाँ उद्देश्य की प्राप्ति लगभग संभव है कि आप बीएड तो किसी हाल में कर ही लेंगे। ओके दोस्तों, तो ये हो गई बात। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट एक दोस्तों, इस पे देखिए विस्तृत बात हो चुकी है, उस पर्सनली वीडियो बनाया जा चुका है, तो अब एक वीडियो में सब कुछ कवर अप नहीं कर सकता। वो क्या है, गणित शिक्षण के में, अ, उनके उद्देश्यों का व्यवहारिक पक्ष में लिखना, मतलब writing objectives in the term of people's behaviour. तो इसको ब्लूम्स ने दिया था, चार, चार विद्वानों ने दिया था, ठीक है। तो ब्लूम्स के बारे में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे सवाल ये भी पूछा, पूछा जा सकता है कि ब्लूम्स का वर्गीकरण क्या है, या फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ब्लूम्स ने, अ, व्यवहारिक पक्ष को किस प्रकार से लिखा था। तो देख लीजिए, ब्लूम्स ने, बी एस ब्लूम ने शिक्षण प्रक्रिया एवं मूल्यांकन को विषय वस्तु केंद्रित बताया, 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 सॉरी, वस्तु केंद्रित के बजाय, हाँ यहाँ पे ध्यान देखिए, ओके, तो बी एस ब्लूम ने शिक्षण प्रक्रिया एवं मूल्यांकन को विषय वस्तु केंद्रित के बजाय उद्देश्य केंद्रित, मतलब उन्होंने कहा उद्देश्य केंद्रित पर बल दिया तथा शिक्षण उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने का प्रयास किया। उनका व्यवहारिक रूप में क्या था, उन्होंने तीन पक्ष के बारे में बताया, कौन कौन सा, ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोक्रियात्मक, ठीक है। तो ये वो पॉइंट्स है, ठीक है। ये चीज़ पे काफ़ी वीडियो बन चुकी है, काफ़ी इस पर बात हो चुकी है, उम्मीद है आपने देख लिया होगा, पढ़ लिया होगा। तो ये इसको आपको ज़रूर पढ़ना है, ठीक है दोस्तों। अब इस वीडियो को हम खत्म करेंगे इस पॉइंट के साथ कि गणित की शिक्षण विधियाँ क्या होती है, ठीक है। पहले उससे पहले जानिए कि शिक्षण विधि क्या होती है। तो आप सबको पता है कि विधि, विधि का मतलब किसी चीज़ को करना। तो गणित में शिक्षण विधि क्या होगी भाई, शिक्षण वास्तव में वह प्रक्रिया है जिसमें शिक्षक, छात्र एवं विषय वस्तु के परस्पर अंतःक्रिया होती है शिक्षण में, ठीक है। अब शिक्षण विधि क्या होती है, शिक्षण विधि शिक्षक के द्वारा अपनाई जाने वाली वह प्रक्रिया होती है, इसके द्वारा शिक्षक विषय वस्तु से संबंधित ज्ञान व कुशलताएं संप्रेषित करता है। तो ये हो गई गणित के बारे में, ठीक है। शिक्षण विधि जब भी पूछे, चाहे वो गणित के बारे में, भौतिकी के बारे में या जी कोई भी शिक्षण विधि पूछे, शिक्षण विधि आपको ये लिखना है। और शिक्षण विधि के प्रकार दो तरीके से होते हैं, शिक्षक केंद्रित और बाल केंद्रित। ये हर एक प्रकार की शिक्षण विधियों में इस्तेमाल होता है, हर एक प्रकार की शिक्षण विधि में यही दो प्रकार होते हैं, ठीक है। शिक्षक केंद्रित में व्याख्यान, प्रदर्शनी और ये सारी विधियाँ। अब देखिए सवाल आपसे कैसे पूछ सकता है, सवाल पूछेगा कि गणित के शिक्षण विधि क्या है, उनके प्रकारों का वर्णन कीजिए। जब उनके प्रकार का वर्णन करेगा तो आप शिक्षण विधि ऐसे लिख दीजिए और इनके ये दो प्रकार डाल दीजिए और किसी दो इसके दो इसके किसी चार को एक्सप्लेन कर दीजिए, ठीक है। आपको सारा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। या फिर अक्सर सवाल ये पूछ देता है कि शिक्षण विधि क्या होता है, किसी एक बाल केंद्रित शिक्षण विधि का व्याख्या कीजिए या किसी एक शिक्षक केंद्रित विधि का व्याख्या कीजिए। अक्सर क्या पूछता है, अक्सर गणित में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अन्वेषण विधि किसे कहते हैं, इसकी व्याख्या करिए। तो इसको ह्यूरिस्टिक मेथड कहते हैं, ठीक। इस पे वीडियो बन चुकी है दोस्तों, शिक्षण विधियाँ एक समान, इस सब पे वीडियो बन चुकी है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। एक और देखिए, इसमें एक और पॉइंट्स ये है, गणित एक ऐसी चीज़ है ना जिसके अंदर बहुत सारी विधियाँ इस्तेमाल होती हैं। तो जो दो विधि इसमें इंपॉर्टेंट है, आगमन विधि और आगमन विधि के साथ साथ आगमन विधि और निगमन विधि, ठीक है। तो आगमन विधि और निगमन विधि के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद इस वीडियो को खत्म कर देंगे। ओके दोस्तों, तो देखिए बड़ी शॉर्ट में समझ जाइए आगमन विधि होता क्या है। देखिए आगमन विधि, मान लीजिए आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे, ठीक है। इस विधि में विषय वस्तु के प्रस्तुतिकरण के दौरान सबसे पहले उदाहरण दिए जाते हैं, तत्पश्चात सामान्य सिद्धांतों का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। कहने का मतलब है आप बच्चों को पहले एग्जाम्पल दे के समझाएंगे, बच्चों से एग्जाम्पल पहले देंगे, उसके बाद अपना शिक्षण कार्य शुरू करेंगे। तो इसको आगमन विधि कहते हैं। बहुत आसान शब्दों में समझ जाइए। इसकी प्रस्तुत आगमन विधि की प्रमुख विशेषताएं क्या है भाई। आगमन विधि को इसमें पहले उदाहरण से नियम की ओर चलते हैं, ठीक है, पहले उदाहरण देंगे फिर नियम की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर जाएंगे, विशिष्ट से समान की ओर जाएंगे, ज्ञात से अज्ञात की ओर जाएंगे, मूर्त से अमूर्त की ओर, प्रत्यक्ष से प्रमाण की ओर। तो ये इसकी विशेषताएं हो गई।
आगमन विधि को और क्या कहते हैं? आगमन विधि को प्रायः थकान वाली शिक्षण विधि माना जाता है, क्योंकि इसमें शिक्षण प्रक्रिया काफ़ी लंबी होती है। आगमन विधि अरस्तु ने दिया था। तो आगमन विधि किसने दिया था? अरस्तु ने दिया था। अब निगमन विधि के बारे में जानते हैं दोस्तों। निगमन विधि के बारे में बिल्कुल शॉर्ट में समझ लेते हैं। तो आइए दोस्तों वेरी शॉर्ट में निगमन विधि देख लेते हैं, ठीक है। निगमन विधि क्या होता है ध्यान से देखिए। निगमन विधि, सॉरी, आगमन विधि में क्या था? पहले उदाहरण था, उदाहरण से नियम की ओर जाएंगे। निगमन विधि बिल्कुल उसके विपरीत है, पहले नियम बताई जाएगी उसके बाद आप उदाहरण पे जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे निगमन विधि, शिक्षण की निगमन विधि उसी को कहते हैं जिसमें सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ा जाता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि निगमन विधि आगमन विधि की बिल्कुल विपरीत है। निगमन विधि का प्रयोग करते समय शिक्षक बालकों के सामने पहले किसी सामान्य नियम को रखते हैं, तत्पश्चात उस नियम की सत्यता का प्रमाणित करते हुए विभिन्न उदाहरणों का प्रयोग करते हैं। आगमन में क्या था? पहले उदाहरण फिर नियम। यहाँ पे क्या है? पहले नियम फिर उदाहरण। कहने का अभिप्राय है कि निगमन विधि में विभिन्न प्रयोग एवं उदाहरणों के माध्यम से किसी सामान्य नियम की सत्यता सिद्ध की किया जाता है, ठीक है। उदाहरण के लिए देखिए, उदाहरण के लिए विज्ञान की शिक्षा देते समय बालक में किसी भी सामान्य नियम का कोई प्रयोग द्वारा सिद्ध कराया जा सकता है। जिस तरह इस विधि का प्रयोग विज्ञान के शिक्षण में किया जा सकता है। इस तरह का प्रयोग व्याकरण, अंक गणित एवं ज्यामिति आदि अन्य विषयों के शिक्षण में सफलतापूर्वक किया जा सकता है। तो ये हो गया निगमन विधि। आगमन विधि में क्या था? आगमन में पहले एग्जाम्पल और उसके बाद रूल, और यहाँ पे क्या था? पहले रूल फिर एग्जाम्पल, ठीक है। तो आगमन और निगमन विधि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है दोस्तों आपको कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी।
तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में यहीं पे ख़त्म करेंगे, ठीक है, यही है वो, ठीक है। तो इस वीडियो में आपने क्या क्या जाना, रुको पढ़ा ले पहले, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने जाना है गणित के शिक्षण विधियाँ देखें, देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर इसमें से सवाल पूछे जाते हैं, आप बस देख के जाइए, समझ के जाइए। कल जब आप एग्जाम देने बैठेंगे तो ज़रूर आपको ये वीडियो याद रहेगी। और देखिए जो समझ गए ना, आपको बस वही चीज़ें लिखनी है। तो आप गणित की शिक्षण विधियाँ समझ गए, गणित की शिक्षण विधियों के साथ साथ आपने क्या देखा, आपने देखा कि इसमें बाल केंद्रित और शिक्षण केंद्रित, इसके साथ आपने आगमन और निगमन विधि जाना, और साथ ही साथ आपने क्या देखा कि गणित के शिक्षण में कैसे व्यवहारिक पक्ष ब्लूम साहब ने दिया था, तीन पक्ष रखे थे, ज्ञानात्मक, भावात्मक और मनोक्रियात्मक। और साथ ही साथ आपने लक्ष्य उद्देश्य में अंतर देखा, लक्ष्य उद्देश्य में अंतर और लक्ष्य उद्देश्य कहते किसे हैं। और उसके साथ साथ आपने अच्छे अच्छे गणित शिक्षक के आदर्श गणित अध्यापक का गुण देखा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आप जाएंगे ना कल, आप देखिएगा जब आप आ, कल एग्जाम देने जब जाएंगे, पेपर जब आपको आएगा, पेपर पढ़ेंगे तो आपको ये वीडियो जरूर याद आएगी। गणित का अर्थ I hope समझ में आ गया होगा आपका, गणित की शाखाएं समझ में आ गई होंगी, ठीक है, गणित के सामान्य उद्देश्य समझ में आ गए होंगे, और आपको उम्मीद है कि गणित की प्रकृति तो आपको स्वयं लिखना है, समझ में आ गया होगा। और गणित की परिभाषा याद रख लीजिए, रॉस याद रखना है, रॉस ने क्या कहा था, गणित विज्ञान की रानी है, okay, the mathematics is the queen of science. तो ठीक है, ये चीज़ें समझ में आ गई। उम्मीद है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो आपको, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में फीडबैक दीजिए कि कैसी लगी वीडियो आपको, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, और मुझे बहुत खुशी होती है आपके कमेंट्स पढ़ के। एक और वीडियो बनेगी और जो छोटे मोटे टॉपिक्स हैं उसको ख़त्म किया जाएगा। आप स्वयं पढ़िए, पढ़ते रहिए, आसान से ना, टेंशन लेके नहीं, बहुत आसान पेपर होने वाला है आपके मैथ का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, मिलते हैं कमेंट बॉक्स में। जय हिंद, जय भारत।